हेलो बच्चों, तो आज हम लोग टीम MENIIT आप लोगों के लेकर आ रही है JEE Advanced 2024 के पेपर 2 के सॉल्यूशन। तो मैं अब स्टार्ट करने वाला हूं। तो बच्चों पेपर 1 हमने अभी थोड़ी देर पहले ही डिस्कस किया। अब हम अगर पेपर 2 की बात करें तो पेपर 1 और 2 में मैं बोलूँगा कि कोई बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं था। अगेन जो सवाल आसान थे वो बहुत आसान थे और जो मुश्किल थे इंफॉर्मेशन बेस्ड थे। जैसे इसमें एक इनऑर्गेनिक के क्वेश्चन होंगे जो भी प्योरली इंफॉर्मेशन बेस्ड है। अगर आपका इंफॉर्मेशन है तो आपके लिए ईजी होगा और अगर आपको वो इंफॉर्मेशन आपके पास नहीं है then it would be difficult. तो बिना आपका ज़्यादा टाइम वेस्ट किए मैं स्टार्ट करता हूँ। सबसे पहले हम सिंगल करेक्ट लेंगे फिजिकल और इनऑर्गेनिक के 1, 2 और क्वेश्चन नंबर 4। तो इस सेक्शन की अगर मैं बात करूं तो अगेन इसमें करेक्ट होने पे आपके 3 मार्क्स मिल रहे थे, गलत करने पर माइनस वन, और अगर आप अटेम्प्ट नहीं करते तो you was, uh, you will be awarded as 0 marks. तो पहला क्वेश्चन क्या है, according to Bohr's model the highest kinetic energy is associated with the electron in. अब आपको ये चार ऑप्शंस दे दी। तो मेरे हिसाब से अगर इस सवाल की हम बात करें तो आपको एक रिलेशन पता होगा कि जो टोटल एनर्जी है that is equal to minus of K E and P E by two, minus of K E and P E by two. तो आपकी जो काइनेटिक एनर्जी होगी it will be minus of total energy and you can write 13.6 Z square by N square. तो यहाँ से पहले वो कहता है first Bohr orbit of hydrogen atom, तो बोहर ऑर्बिट फर्स्ट, तो मैं इसे लिखूंगा 13.6, हाइड्रोजन है तो Z1 होगा, तो ये आपका कितना आ जाएगा प्लस 13.6। ये इलेक्ट्रॉन वोल्ट जो आए ये पहले के लिए आया। First orbit of H E plus, तो जब एच ई प्लस के लिए बोलेगा तो 13.6, एच ई के लिए जेड कितना होता है 2, तो इसको भी मैं 2 का स्क्वायर कर देता हूँ और फर्स्ट है तो it will be 13.6 into 4 electron volt per atom, तो ये पर एटम आएगा यहाँ पर। अब मैं अगर थर्ड लेता हूँ सेकेंड ऑर्बिट, तो सेकेंड ऑर्बिट के लिए देखिए 13.6 और 2 स्क्वायर, क्योंकि Z2 है, एच ई प्लस है, सेकेंड ऑर्बिट है तो एन भी 2 लेना होगा, तो it will be plus 13.6 electron volt per atom. Second orbit of L I two plus, अगर इसे ले लेता हूँ 13.6, अब एल आई के लिए जेड कितना होता है, एल आई के लिए जेड कितना होता है बच्चों 3। तो बिल्कुल बेसिक प्रॉब्लम जो मैं आपको बोल ही रहा था, 2 का स्क्वायर कर दीजिए because second orbit बोल रहा है, तो 13.6 इंटू नाइन बाई फोर कितना होगा, नाइन बाई फोर होगा 2.25। तो अगर इन चारों में मैं देखूं तो मैक्सिमम एनर्जी किसकी आ रही है, ऑप्शन बी।
किसकी आ रही है भाई? ऑप्शन बी। तो ये आपकी स्ट्रक्चर ऑफ एटम से थी, पेपर वन में भी एक स्ट्रक्चर ऑफ एटम से आई थी जो स्टेटमेंट वाली प्रॉब्लम थी, और वो भी आसान थी, और ये भी बहुत आसान है, relative to that was asked in 2023। अब हम अगले क्वेश्चन पर आते हैं। अगला है in a metal deficient oxide, एक सैंपल आपको दे दिया गया है M X Y two O four, M is present in plus two and plus three oxidation states, and जो वाई है Y is in plus three oxidation state, Y is in plus three oxidation state. If the fraction of M two plus ion present is one by three, the value of X. तो देखिए जब इस तरीके की प्रॉब्लम आती है तो हम लोग इसे कहाँ से स्टार्ट करते हैं कि आपका जो ओवरऑल मॉलिक्यूल है दैट विल बी न्यूट्रल, जितना उसमें पॉजिटिव चार्ज होगा उतना ही नेगेटिव होगा। तो चार ऑक्सीजन है, ऑक्साइड है माइनस एट, वाई पे अगर आप देखो तो वाई मेटल पे दिया हुआ है प्लस थ्री है, तो दो वाई पे कितना होगा प्लस सिक्स, यानी अब जो ये एक्स बचा हुआ है, अब जो ये एक्स बचा हुआ है इस एक्स पे आपका टोटल चार्ज कितना आना चाहिए plus two, because it will always be neutral, any molecule will always be neutral whether it is stoichiometric और नॉन स्टोशियोमेट्रिक। तो अगर मैं M X Y two O four को ले लेता हूँ तो इस सिनेरियो में क्या होने वाला है, अब मैंने यहाँ लिख लिया M X Y two O four, मेरे को पता है इस पे चार्ज प्लस टू है, तो क्वेश्चन में दिया गया है कि फ्रैक्शन ऑफ, अब जो ये एम एक्स है इसमें दो तरीके के आयंस हैं, एक एम टू प्लस और एक एम थ्री प्लस। तो जो एम टू प्लस आयन है इट इज वन बाई थ्री, यानी अगर मेरे पास एक्स एटम है तो एक्स बाई थ्री एटम इसके हैं, तो फिर टू एक्स बाई थ्री किसके होंगे, इसके होंगे, एक्स बाई थ्री इसके हैं और टू एक्स बाई थ्री इसके। अगर ऐसा है इनके ऊपर चार्ज प्लस टू होगा तो इसके ऊपर मैं लिख सकता हूँ two into x by three plus three into two x by three, it will be plus two. तो now what you will get, two x by three and you will get six x by three, that is plus two, eight x by three that is two, तो x will be three by four point seven five. I hope now you got the answer and point seven five is this. तो आपका आंसर बच्चों क्या हो जाएगा, डी। अगेन इस तरीके की प्रॉब्लम पहले भी पूछी जा चुकी है और ये रिपीटिशन ऑफ कॉन्सेप्ट और इवन प्रॉब्लम अगर याद हो तो बहुत साल पहले एक प्रॉब्लम पूछी गई थी जिसमें F E point nine three O था और हम लोग इसमें टू प्लस और थ्री प्लस के पूछते हैं, तो ज़्यादातर मॉड्यूल्स में और मटेरियल में आपको ये वाला क्वेश्चन मिलता है। तो कुछ इसमें कोई क्रिएटिव या ऐसा नयापन नहीं था, तो आपका आंसर इसका क्या आएगा, डी। चलिए बच्चों अब अगले सवाल की तरफ मूव करते हैं और जो नेक्स्ट सवाल है, the species formed on the fluorination of phosphorus pentachloride यानी कि P C L five In a polar organic solvent. तो ये मैं आपसे बात कर रहा था कि ये इंफॉर्मेशन बेस्ड है, अगर पता है तो हो जाएगा, अदरवाइज आपको नहीं पता तो खेल खत्म। तो यहाँ पर देखिए आपका क्या होता है, जब पेंटाक्लोराइड को ऑर्गेनिक सॉल्वेंट में डालते हैं तो जो पॉसिबिलिटी होती है इंफॉर्मेशन बेस्ड है, तो मैं आपको बताना चाहूँगा P C L four plus, P C L four और एफ टू माइनस, या एक और पॉसिबिलिटी है P C L four plus and it will be P F six minus. ये कंपाउंड आपके बन सकते हैं। ऊपर वाला जो कंपाउंड होगा ध्यान से देखिए, तो जो मैं आपसे बात कर रहा था देखने में बड़ी आसान लग रही बट है नहीं अगर आपको ये रिएक्शन के बारे में नहीं पता तो। Just note it down.
Hello friends, uh, this is uh, our continuing discussion on uh, the JEE Advanced 2024 paper 2 uh, solutions. Uh, मैं यहाँ पर ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के जो क्वेश्चंस आपके पेपर 2 में आए थे उनको मैं एक बार फटाफट आपको सॉल्यूशंस बता के डिस्कस करा दूंगा, तो एक बार देख लीजिए। इसमें तो एक्सक्लूसिवली हमने उन्हीं क्वेश्चंस को टारगेट किया। uh, पहले सिंगल चॉइस करेक्ट वाले में हमारे पास क्वेश्चन नंबर 3 था, ये इसकी इंस्ट्रक्शंस है। वी हैव एल ग्लूकोज, जो उन्होंने एच आई यूज़ किया, आप रेड पीन एच आई भी यूज़ कर सकते थे। तो एल ग्लूकोज जो है वो that is going to be a straight chain glucose. तो यहाँ से मैं एक मिनट, स्ट्रेट चेन ग्लूकोज है, this is going to be L glucose, ये एल ग्लूकोज है। और अब आप इसका ट्रीटमेंट हाइड्रोआयोडिक एसिड के साथ हीट कर रहे हो। बेटे जितने भी रेड पीन एच आई ले लो या वैसे हाइड्रोआयोडिक एसिड लो, जितने अल्कोहल्स हैं एल्डिहाइड्स हैं सब कुछ है, they all convert into their corresponding alkanes. So this will 6 carbon, ये आपका एन हेक्सेन बन जाएगा। एन हेक्सेन में आ, जब आप सी आर टू ओ थ्री लेकर के 775 केल्विन पे रिएक्शन करोगे तो open chain straight chain alkanes undergo reforming reactions. Reforming में तीन स्टेजेस आती हैं, आइसोमराइजेशन, साइक्लाइजेशन एंड एरोमेटाइजेशन। तो आप जब इसको कर रहे हो तो प्लेटिनम कैटलिस्ट में भी कर सकते हो, जिसमें हम इसको प्लेटफॉर्मिंग बोलते हैं। बाकी सी आर टू ओ थ्री में आप इसको कर सकते हो 775 केल्विन पे। ये 6 कार्बन की स्ट्रेट चेन पहले साइक्लाइज होएगी, आइसोमराइज होकर साइक्लाइज होएगी इनटू साइक्लोहेक्सेन, और उसके बाद वो डिहाइड्रोजिनेट होके ऑक्सीडाइज होकर के बेंजीन में कन्वर्ट होगी। 7 कार्बन की होती तो टॉल्यूइन में कन्वर्ट होती, 8 कार्बन की होती तो जाइलिन में कन्वर्ट होती। तो ये n hexane with this C R two O three is obviously going to give you benzene on aromatization, लिख दो यहां पे, इसको पहले आइसोमराइज करना, फिर साइक्लाइज करना और उसके बाद एरोमेटाइज करना है। और उसके बाद chlorine in excess in ultraviolet radiation, आपको पता ही है, मैं यहीं से सीधे प्रोडक्ट की तरफ ही इसका निशान बना देता हूँ। दिस इज बेंजीन हेक्साक्लोराइड, जो मिसनोमेरिक नेम है इसका, लिंडेन 666 और gammexane which is used as a plant insecticide, C six H six C L six, छः कार्बन है, छः हाइड्रोजन है और छः क्लोरीन है। बेंजीन हेक्साक्लोराइड की फॉर्मेशन के लिए वो एक्सेस में क्लोरीन यूज किया हुआ है। So this is going to be for question number 3।